ईरान का गुस्सा अपने ही दोस्त रूस के ऊपर क्यों फूट रहा है? तो वहीं दूसरी तरफ़ भारत का सबसे बड़ा तहलका, आठ राज्य एक ट्रिलियन डॉलर वाली इकोनॉमी बनने जा रहे हैं और ये बहुत बड़ी खबर है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। सीरिया की राजधानी दमिश्क में ईरानी वाणिज्य दूतावास पर इजराइल के हमले को लेकर ईरान ने अपने दो दोस्तों की भूमिका पर ही सवाल उठा दिया है। ईरान की मीडिया और आम लोगों के बीच दमिश्क में आईआरजीसी अधिकारियों पर हमले के लिए इजराइल को खुफिया जानकारी देने में रूस और सीरिया की संभावित भागीदारी का शक है। एक अप्रैल को दमिश्क में ईरान के वाणिज्य दूतावास को निशाना बनाकर किए गए इजरायली हमले पर त्वरित निर्णायक प्रतिक्रिया के आह्वान के बीच ये अटकलें लग रही है। हालाँकि ईरानी अधिकारियों और सैन्य कमांडरों ने ये दोहराया है कि वो इस हमला का जवाब ज़रूर देंगे। वैसे ईरान इंटरनेशनल की रिपोर्ट के मुताबिक कई अरब मीडिया आउटलेट्स का दावा है कि अगर इजराइल हमास के साथ अपने संघर्ष में राफा पर हमला करने से पीछे हट जाता है तो ईरान इजराइल से बदला लेने की बात को छोड़ सकता है। 8 अप्रैल को ईरानी अखबार जुमहूरी इस्लामिक दैनिक के संपादकीय में पूछा गया, रूस जो सीरियाई हवाई क्षेत्र को कंट्रोल करता है, ईरानी ठिकानों पर हवाई हमले को क्यों नहीं रोकता है? सीरिया पर सवाल उठाते हुए कहा गया कि पिछले महीनों के दौरान सीरिया में ईरान को बहुत नुकसान हुआ है और ये निश्चित रूप से सीरिया के घुसपैठियों द्वारा किए गए देशद्रोह के कारण है। दिसंबर के बाद से इजरायली हमलों में सीरिया में 18 उच्च रैंकिंग वाले आईआरजीसी अधिकारी मारे गए हैं। सीरिया और लेबनान में तैनात आईआरजीसी जनरलों और अधिकारियों को अफगान, इराकी, सीरिया और लेबनानी प्रॉक्सी बलों के मिश्रण को निर्देशित और समन्वित करने का काम सौंपा गया है। ऐसे में ये इजराइल का प्रॉक्सी की कमर तोड़ने का अभियान दिखता है। जमहूरी इस्लामी का संपादकीय कहता है कि हमने पिछले महीनों के दौरान बार बार इस बारे में चेतावनी दी थी, लेकिन किसी ने नहीं सुनी। क्या ईरानी अधिकारियों ने कभी खुद से पूछा है कि सीरिया में रूसी सेना के खिलाफ ऐसे हमले क्यों नहीं होते हैं? रूस की उन्नत वायु रक्षा ईरान के खिलाफ इजराइल के हमले को क्यों नहीं रोकती है? अखबार में इस बात का भी ज़िक्र किया गया कि हिजबुल्लाह ने 7 अक्टूबर से इजरायली हवाई हमलों में मारे गए अपने सदस्यों के रूसी और सीरियाई खुफिया विभाग से संपर्क की बात स्वीकारी। साथ ही सोशल मीडिया पर ऐसी रिपोर्ट भी साझा की गई जो कहती है कि सीरियाई अधिकारी चाहते हैं कि ईरान सीरिया छोड़ दे। संपादकीय में इस बात पर ज़ोर दिया गया कि ईरान की खुफिया और सुरक्षा क्षमताओं को मज़बूत किया जाए और भविष्य में इस तरह के दुखद नुकसान को रोकने के लिए इस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाए। ईरान के सुरक्षा तंत्र की व्यापक समीक्षा की वकालत करते हुए महत्वपूर्ण सवाल उठाए गए हैं। संपादकीय में कहा गया कि हर हमले के बाद डींग हाँकने के बजाय निवारक उपायों को प्राथमिकता देनी चाहिए। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ रूस और ईरान के संबंध जो सबसे मजबूत बताए जा रहे हैं, इन सब के बीच में ये सारी चीजें हो रही हैं। रूस यूक्रेन युद्ध के बीच में ईरान और रूस के बीच काफ़ी अच्छे संबंध रहे हैं। कहा गया है कि ईरान के द्वारा कई सारी चीज़ें पहुंचाई गई, पर इन सब के बीच में अमेरिका ने एक और काम किया है। अमेरिका ने रूस के खिलाफ लंबी जंग लड़ रहे यूक्रेन को बड़ी मदद भेजी है। अमेरिकी सेना ने यूक्रेन को 5000 ए के फोर्टी सेवन राइफल सौंपी है। अमेरिका ने यूक्रेनी बलों को जो हथियार सौंपे हैं, उनके ए के फोर्टी सेवन के साथ ही machine gun, sniper rifle, R P G seven launcher और 5 लाख राउंड से ज़्यादा गोलियां भी शामिल हैं। अमेरिका ने यूक्रेन को ये हथियार ऐसे समय में दिए हैं जब कीव जंग की कठिनाई का सामना कर रहा है। खास बात यह है कि ए के फोर्टी सेवन बंदूकें रूस ने ही विकसित की है और अमेरिका जो हथियार यूक्रेन को दे रहा है उसे रूस के एक दोस्त से ही जब्त किया गया है। अमेरिकी सेना के सेंट्रल कमांड ने मंगलवार को बताया कि अमेरिका की सरकार ने 4 अप्रैल को 5000 A K forty seven rifle, machine gun, sniper rifle, R P G seven, seven point six two M M की 5 लाख राउंड से ज़्यादा गोलियां यूक्रेनी सैन्य बलों को ट्रांसफर किया। बताया गया कि ये हथियार यूक्रेन को रूसी आक्रमण के बचाव में मदद करेंगे। ये हथियार रूस के दोस्त ईरान की elite force Islamic Revolutionary Guard Corps के थे, जिन्हें अमेरिका ने जब्त किया है। 1 दिसंबर 2023 को अमेरिकी सरकार ने न्याय विभाग से इन हथियारों का स्वामित्व प्राप्त किया और फिर इसे अलग-अलग तरीके से भेज दिया गया है। कहा जा रहा है 22 मई 2021 से 15 मई 2023 के बीच अलग-अलग जहाजों से अमेरिकी सेंट्रल कमांड और साझेदार नौसेना बलों द्वारा जब्त किया गया है। इन जहाजों को बिना किसी देश के झंडे के साथ ले जाया जा रहा था। सेंट्रल कमांड ने कहा कि इन हथियारों को आईआरजीसी की मदद से यमन में हूतियों को पहुंचाया जा रहा था, जो यूएन यूएनएससी के संकल्प 2216 का उल्लंघन है। अमेरिका ने ईरान के सैन्य बल आईआरजीसी को आतंकी संगठन की सूची में डाल रखा है। बयान में आगे कहा गया कि यूएस सेंट्रल कमांड अमेरिकी और यूएन प्रतिबंधों को वैध तरीके से यहाँ पर ईरान का मुकाबला कर रहा है और इसी क्रम में ये हथियार भेजे जा रहे हैं। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने एक अलग ही लेवल का तहलका मचा दिया है और जिस तरीके से भारत के अंदर बदलाव देखने को मिल रहा है, ये बदलाव अब से पहले तक कभी भी देखने को नहीं मिला था। भारत की इकोनॉमी अच्छा कर रही है, ये बात न सिर्फ कही जा रही है बल्कि अब और भी ज़्यादा इसमें व्याख्या होते हुए भी दिख रहा है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, द इकोनॉमिक्स टाइम्स की ये आर्टिकल है जिसमें ये कहा जा रहा है कि 2014 के बाद जिस तरीके से भारत ने इकोनॉमी में इकोनॉमी में बदलाव आया है, वो बदलाव अब असर दिखना शुरू हो रहा है। तो वहीं स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, कहा जा रहा है कि भारत का शेयर मार्केट एक लाख पचास हजार का हो जाएगा 2029 तक, जो यहाँ की स्थिति बता रही है और जिस तरीके से भारत चल रहा है। पर ये सब कुछ क्या यूं ही हो जाएगा? नहीं, अभी एक और चीज है जो बेहद बड़ी चीज है और इस वक्त होने जा रही है। ये एक बहुत बड़ा तहलका है जो भारत की इकोनॉमी में होने वाला है। आपको बता दें, आठ राज्य स्क्रीन पर देख सकते हैं जो एक ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी को पा जाएंगे। महाराष्ट्र, कर्नाटका, गुजरात, तमिलनाडु, ये तीनों 2041 तक एक ट्रिलियन डॉलर वाली अर्थव्यवस्था होंगे। इनकी ग्रोथ रेट सात दशमलव दो प्रतिशत के हिसाब से चल रही है। महाराष्ट्र, कर्नाटका, गुजरात, ये तीनों तो एक ट्रिलियन पहुंच जाएंगे फाइनेंशियल ईयर उनचालीस तक ही, जिस स्पीड से ये चल रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है, अकेले कर्नाटका की बात करें तो दो हज़ार अड़तीस उनचालीस तक ये प्राप्त कर चुकेगा अपना एक ट्रिलियन डॉलर का मार्क। महाराष्ट्र दो हज़ार उनचालीस तक, और यहाँ अगर एवरेज ग्रोथ आठ दशमलव तीन रही तो और तेजी से। गुजरात भी यहाँ पर काफी तेजी से आगे बढ़ रहा है। गुजरात भी लगभग इसी काल में प्राप्त कर लेगा एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था। अब इसके बाद कौन-कौन से राज्य हैं तो आपको बता दें, इसके बाद माना जा रहा है यूपी तो है ही, यूपी के साथ-साथ आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, ये भी वो राज्य हैं जो बहुत जल्दी एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था प्राप्त कर लेंगे। यूं ही नहीं कहा जा रहा है कि भारत के राज्य बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।